Hello viewers, welcome back to my channel literature Sarthi. Viewers, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल Literature Sarthi को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। आज हम Uttarakhand के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त करेंगे। तो चलो इसी श्रृंखला में हम आगे बढ़ते हैं। Uttarakhand के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो Uttarakhand के प्रथम मुख्यमंत्री थे नित्यानंद स्वामी जी। प्रथम नवनिर्वाचित चुनाव द्वारा मुख्यमंत्री कौन थे? तो चुनाव द्वारा निर्वाचित मुख्यमंत्री थे नारायण दत्त तिवारी। Uttarakhand के प्रथम एडवोकेट जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो प्रथम एडवोकेट जनरल के रूप में नियुक्त किया गया सुधांशु धूलिया को। तो आपने ध्यान रखना है, आपने अपने दिमाग में फिट करना है कि प्रथम एडवोकेट जनरल के रूप में नियुक्त किया गया सुधांशु धूलिया को। Uttarakhand राज्य का सबसे बड़ा कागज कारखाना कहाँ स्थित है? ये सबसे बड़ा कागज कारखाना जो स्थित है वो है लाल कुआं नैनीताल में। Uttarakhand में हुक्का क्लब स्थित है अल्मोड़ा में। हुक्का क्लब अल्मोड़ा। गढ़वाल पेंटिंग पुस्तक के रचयिता हैं मुकुंदी लाल। Uttarakhand में कुमाऊं केसरी के नाम से जाना जाता है बद्री दत्त पांडे को। कुमाऊं केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? बद्री दत्त पांडे को। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Uttarakhand के प्रथम स्वतंत्रता सेनानी के रूप में किसे जाना जाता है? तो प्रथम स्वतंत्रता सेनानी के रूप में जाना जाता है कालू सिंह महरा को। कुमाऊं साहित्य के पहले कवि कौन थे या कौन है? तो कुमाऊं साहित्य के पहले कवि हैं पंडित गुमानी पंत। पंडित गुमानी पंत। इसको आप बार बार रिपीट करते रहिए तो क्या होगा कि ये सारी बातें आपके माइंड में फीड हो जाएंगी। तो ये जो Uttarakhand lecturer screening exam है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। Uttarakhand की किस महिला को बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है? तो बैडमिंटन क्वीन के नाम से जाना जाता है मधुमिता बिष्ट को। Uttarakhand के किस शहर को पहाड़ों की रानी कहा जाता है या पहाड़ों की रानी के नाम से जाना जाता है? ये आप सभी जानते हो, मसूरी। Uttarakhand में लीची नगर नाम से विख्यात है देहरादून। Uttarakhand में सब Uttarakhand में छोटा कश्मीर के नाम से प्रख्यात है या जाना जाता है पिथौरागढ़, छोटा कश्मीर। Uttarakhand में झीलों का नगर, और सबसे ज़्यादा झीलें कहाँ पर हैं जिसे झीलों का नगर जान के नाम से जाना जाता है वो है नैनीताल।
Uttarakhand राज्य में दूध या दुग्ध उत्पादकों को किस नाम से बेचा जाता है? तो आंचल के नाम से बेचा जाता है। Uttarakhand में वनों की नीलामी के लिए किस वर्ष आंदोलन किया गया था? तो वनों की नीलामी के लिए आंदोलन किया गया था 1977 में। Uttarakhand के अंतिम राजा कौन थे? प्रद्युमन शाह। चंद राजाओं का राजचिन्ह था गाय। गोपेश्वर के त्रिशूल पर अंकित लेख बारह सौ अड़सठ ईस्वी में किस शासक की विजयों का वर्णन इसमें मिलता है? तो वह है अशोक चल के। किस कुमा किस वर्ष कुमाऊं का गोरखा साम्राज्य से विलय हुआ था? तो गोरखा साम्राज्य से विलय हुआ था, या सॉरी गो, गोरखा साम्राज्य में विलय हुआ था, वो हुआ था 1790 में। कुमाऊं विश्वविद्यालय का स्थापना वर्ष था 1973। Uttarakhand में गांधी जी ने देहरादून की यात्रा किस वर्ष की थी? तो इन्होंने किया था 1916 में। देहरादून की यात्रा की थी गांधी जी ने 1916 में। Uttarakhand राज्य को सर्वाधिक प्रभावित करने वाली आपदा कौन सी है? कौन सी चीज़ें हैं कि जहां से Uttarakhand सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है? तो वो है भूस्खलन व बाढ़। Uttarakhand में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? उत्तरकाशी, और जो है 8016 किलोमीटर स्क्वायर। Uttarakhand का कौन सा जिला सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा वाला है? तो सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा वाला है पिथौरागढ़ जिला। भारत का प्रथम राष्ट्रीय पार्क कौन सा है? तो भारत का जो प्रथम राष्ट्रीय पार्क है वो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय पार्क है। कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी 1936 ईस्वी में। इसे पहले हैली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था और इसका जो नामकरण या बदलकर कॉर्बेट नेशनल पार्क रखा गया वो उन्नीस सौ सत्तावन में। और ये कॉर्बेट नेशनल पार्क क्यों रखा गया? स्वर्गीय जिम कॉर्बेट, महान प्रकृतिवादी और विख्यात जंतु संरक्षणवादी की स्मृति में इसका नाम हैली नेशनल पार्क से कॉर्बेट नेशनल पार्क रखा गया। तो इसमें आपके तीन चार क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। सबसे पहले कि कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी? तो कॉर्बेट नेशनल पार्क की स्थापना हुई थी 1936 में। और कॉर्बेट नेशनल पार्क को पहले किस नाम से जाना जाता था? कॉर्बेट नेशनल पार्क को पहले हैली नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। और इस पार्क यानी हैली नेशनल पार्क का नाम किस वर्ष बदला गया? तो उन्नीस सौ सत्तावन में। और इसको बदल कर किसके नाम पर है, क्यों बदला गया? क्योंकि इसलिए बदला गया कि जो महान जिम कॉर्बेट थे, क्या थे वो? प्रकृतिवादी थे और जंतु संरक्षणवादी थे, तो इसलिए उनकी स्मृति में इसका नाम कॉर्बेट नेशनल पार्क रखा गया। तो इस तरह से इसमें हमारे क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। विनियोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार कहाँ स्थित है? तो विनियोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार विहार देहरादून में स्थित है। Uttarakhand में विनियोग माउंटेन क्लेव वन्य जीव विहार की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में, 1993। Uttarakhand राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान कितनी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है? तो यह है 2390 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, क्योंकि सबसे बड़ा है। और इसके जो बताया गया कि कितने वर्ग किलोमीटर में है, तो तीन दो हज़ार तीन सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर। हजरत अलाउद्दीन अहमद साबिर की दरगाह कहाँ स्थित है? यह है पिराने कलियर, यानी कि ये पिराने कलियर कहाँ है? रुड़की में। Uttarakhand में सबसे ऊंचा बांध वो कौन सा है? टिहरी बांध। Uttarakhand में उत्यासु बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये उत्यासु बांध परियोजना अलकनंदा नदी पर स्थित है। इचारी बांध परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इचारी बांध परियोजना टोंस नदी पर स्थित है। कौन सी नदी? टोंस नदी। Uttarakhand में लोहारी नागपाला लोहारी नागपाला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? तो लोहारी नागपाला जल विद्युत परियोजना भागीरथी नदी पर है। Uttarakhand के किस शहर को गंगा द्वार के नाम से जाना जाता है? तो गंगा द्वार मीन्स हरिद्वार। कौन सा मंदिर Uttarakhand में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है? तो सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है हमारा तुंगनाथ, और ये तुंगनाथ मंदिर कहाँ पर है? रुद्रप्रयाग में। बद्रीनाथ किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? बद्रीनाथ अलकनंदा नदी के किनारे पर बसा हुआ है। अलकनंदा नदी का उद्गम स्थल कहाँ स्थित है? तो अलकनंदा नदी का उद्गम स्थल स्थित है सतोपंथ में। Uttarakhand में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? सबसे छोटा जिला है चंपावत। Uttarakhand राज्य में फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? फूलों की घाटी स्थित है आपके चमोली में। ऋषिकेश किस नदी के किनारे पर बसा हुआ है? ऋषिकेश गंगा नदी के किनारे पर बसा हुआ है।
तो इस तरह से आज हमने Uttarakhand के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी हासिल की है। अगर दोस्तों आपको मेरा चैनल पसंद आया या मेरी वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को Literature Sarthi को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो इसी तरह से मैं आपके लिए नई नई वीडियो लेके Uttarakhand के बारे में लेकर आती रहूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।